गरीब की बारिश गई थी अरे जानकी इस बार तो बरसात में हद ही करती रुकने का नाम ही नहीं ले रही कुछ समझ में नहीं आ रहा अगर इसी तरह काम पर नहीं गया तो दो वक्त की रोटी का जुगार कैसे होगा अरे तुम चिंता क्यों करते हो बारिश का क्या है इकात दिन में रुक जाएगी और उसके बाद में फिर से काम शुरू हो जाएगा अरे तीन दिन तो हो गए बरसात तो रुक ही नहीं रही है और आगे भी रुकने के कोई आसार नहीं दिख रहे तो क्या हुआ तुम्हारा काम बंद हुआ है न मैं तो अभी भी लोगों के घर जाड़ू पोचा करने जाती ही हूँ मेरे पगार से कुछ दिन दो निकली जाएगी अरे घर का खर्चा तो हम किसी तरह चला लेंगे जानकी लेकिन यह जो अच्छत टपकरी है इसका क्या करेंगे ये बात तो आपकी से ही है हमारी जोपड़ी अब काफी पुरानी हो चुकी है और इसके चपर में भी कई सारे छेद हो गये है रात भर पानी तपकता रहता है अरे मैं भी इसी बात से बहुत परिशान रहता हूँ कहीं किसी दिन ज्यादा बारिश आ गई तो हमारी जोपड़ी तूट कर बिखर न आ जाए राम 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 ऐसी अशुब बाते क्यों करते हो अरे ऐसा कुछ नहीं होने वाला ये जोपड़ी ही तो हमारा सब कुछ है अगर यहीं नहीं रही तो हम जाएंगे कहा ठीक है जानकी जब तुम्हारी पगार मिल जाएगी तो कुछ पैसे बचा कर जोपड़ी के छपपर की मरमत करवा लेंगे शायद हमारी परिशाने कुछ कम हो जाए ठीक है जी अब ना ज्यादा परिशान मत हो ये लो खाना खालो और सो जाओ सुबह मुझे भी जल्दी काम पर जाना है जानकी और कालू अपनी जोपड़ी में सो गए रात को अचानक से बहुत तीज बारिश शुरू हो गई धीरे धीरे बारिश का पानी कालू की बस्ती में भरने लगा पानी भरते भरते जूपड़ी के बाहर तक पहुच गया था सुबह के वक्त जब कालू और जानकी सो कर उचे हे भगवान ये क्या हो गया बारिश का पानी तो हमारे घरों तक पहुच चुका है अब मैं काम पर कैसे जाओंगी रहने दो जानकी तुम आज काम पर मत जाओ ऐसे पानी से निकल कर जाओगी और विमार पड़ गई तो लेने के देने पड़ जाएंगे लेकिन अगर नहीं गई तो मालकी नाराज हो जाएंगे आप जानते हैं न बड़ी मुश्के से एक दिन की छुट्टी भी नहीं देती है अरा लेकिन जानकी जोपडी के बाहर तो पूरी बस्ती में पानी बरा है तुम जाओगी कैसे जानकी जैसे तैसे करके काम पर जली जाती है लेकिन अगले दिन फिल से बहुत ज्यादा बारिश होती है और बस्ती में ज्यादा पानी कर जाता है आज तो मैं तुम्हें किसी भी तरह काम पर नहीं जाने दूँगा अरे अगर तुम्हें कुछ हो गया तो क्या होगा ठीक है तुम ठीक ही कहते हो आज नहीं जाती अगर माल के नाराज हो गई तुम मना लोंगी किसी तरह अरा मनाने वाले क्या बात है जब तुम बताओगी के हमारी जोपड़ी में पानी भर गया है तो वो खुद ही समझ जाएंगे न अगले दो दिन तक तेज बारिश होने के वज़े से जानकी कालू और आसपास की बस्ती में रहने वाले सभी लोगों के घरों में पानी भर जाता है जिसकी वज़े से जानकी काम पर नहीं जा पाती और तीन दिन के बाद जैसे ही जानकी काम पर पहुँशती है कहा थी तुम पिछले तीन दिनों से काम पर क्यों नहीं आई मेम साब क्या बताओं इतनी ज्यादा बारिश हो रही थी हमारी पूरी बस्ति में पानी भर गया है और उससे भी ज्यादा तो मेरी जोपड़ी के अंदर पानी भर गया आपी बताए कैसे आती मैं इसका मतलब ये हुआ कि बारिश होगी तो तुम काम पर नहीं आओगी ना ना मेरे कहने कहिए मत्मल नहीं था मेम साब तुम जानती भी हो तीन दिन से कितनी परिशानी हो रही है मुझे सारा काम मुझे खुद करना पड़ा मास करती जी मलकिन जी पर मैं क्या करती आने के लिए रास्ता ही नहीं था सब जगा पानी भरा हुआ था वहानी तो तुझे बहुत बनाने आते है जान कि देख अगर अगली बार ऐसा किया ना तो फिर काम से हमेशा के लिए छुटी अरना नमाल की ने सामत कीजे बारिश के वज़े से मेरे पते की मचदुरी भी छुट गई है बड़ी मुश्कल से घर में दो वक्त खाने की रोटी का जुगाण हो पाता है आप मुझे काम से निकाल देंगी तो हम क्या खाएंगे अगर इतनी ही चिंता है तो फिर रोजाना काम पर आया करो चलोग जल्दी से जाकर घर का सारा काम करो बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी पूरे शहर में बार जैसे हालात बन गए थी लेकिन नौकरी जाने के डर से जानकी किसी तरह रोज काम पर जाती थी एक दिन जब जानकी काम करके अपनी घर लोट आई तो अचानक उसकी बस्ती में कुछ लोगों का शोर सुनाई दिया अर लगता है बाहर कुछ हुआ है, मैं जाकर देखता हूँ पता तो कीजिए, ये बस्ती में लोग इतना शोर क्यों कर रहे है बाहर जाकर कालू ने एक आदमी से पूछा अरे क्या हुआ भाई, इतना शोर क्यों मचा रहा है अरे क्या बताय भाईया, अपनी बस्ती के बाहर एक पूल तूट गया है और वहाँ पर एक कार फसी है थोड़ी देर में अगर किसे ने नहीं बचाया मा तो वो कार पानी में बैया जाएगी ये क्या कह रहे हो भाईया, कार के अंदर कोई है क्या हाँ, कोई आरद बैड़ी है, अके लिए बहुत रोरी है, बिचारी, मदद के लिए बुला रही है अरे तो हमें जाकर उनकी मदद करनी चाहिए न अरे लेकिन इसमें बहुत खत्रा है, हमें अपने आपको बचाना चाहिए पानी का फीबी हमारी बस्ती की तरफ आ सकता है अरे तुम्हें नहीं चलना तो मा तो चलो, लेकिन मैं तो जाकर उस आरद की मदद जरूर करूँगा कालू उस जगह पर पहुँचता है, जहां वो औरत कारे फसी हुई थी वहाँ पर पानी का बहुत तेज था और सारा पानी कालू की बस्ती की तरफ ही आ रहा था कालू ने एक बड़ी सी रस्ती को पेड़ से बान दिया और दूसरे सीरे को कार की तरफ ठैंक दिया और उस औरत को रस्ती के सहरे बहार आने के लिए कहा, तब ही वहाँ जान की भी दोड़ती हुई आई और ये तो मेरी मालकिन है, जिनकी यहां मैं काम करने जाती हूँ परमाइडम जी, आप डरियेगा मत, आपको कुछ नहीं होगा आपकी गाड़ी को भी मैंने रस्ती से बान दिया है थोड़ी दिर में पानी का बहाव कम हो जाएगा, फिर हम आपकी कार को भी बहार निकाल लेंगे क्या तुम जान की के पती हो? हाँ हाँ, जान की मेरी ही पत्नी है, आपकी यहां काम करती है न? लेकिन मेम साब आप यहां पानी में कैसे फ़स गई? अब क्या बताओं, मैं अपनी सहलियों के साथ पिक्निक पर गई थी, वहीं से लाट रही थी, अचानक पानी का बहाव तेज हो गया और मेरी गाड़ी फ़स गई और कोई बात नहीं मालकी, अब नाप बिल्कु सुरक्षित है, मैं तो बहुत बुरे तरह डर गई थी, कबसे मदद के लिए चिला रही थी, लेकिन कोई मेरी मदद के लिए नहीं आया, भला हो तुम्हारा पती का, जिसने मेरी जान बचा ली, लेकिन जानकी, मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत व्यावार किया, इतने खराब मौसम और बार्ड में भी तुम्हें काम पर आने के लिए कहा, नौकरे से निकालने की धमकी भी दी, और तुमने, तुमने मेरी जान बचाई, मुझे माफ कर दो, और कोई बात ने, मालकिन, आपकी जान बचाना तो हमारा धरम था, देखो जानकी, तुम्हारी जोपड़ी में जोबी नुकसान हुआ है, उसके लिए मैं तुम्हें पैसे दूगी, आज तुम्हारे पती ने मेरी जान बचाई है, और आज के बाद मैं तुम्हें कभी भी नौकरे से निकालने की धम की नहीं दूगी, आज मैं तुम्हारी परिशानी को अच्छी तरह समझ चुकी हूँ, हम जैसे पैसे वाले लोगों के लिए अपने घर में बैठ कर बारिश का मज़ा लेना बहुत आसान है, लेकिन तुम गरीब लोगों के लिए बाड़ और बा तुम परिकिन